को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं और कुछ नया सीखते हैं, ठीक है? आप भी और लोगों की तरह जो कि बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं हमारे साथ, उसी तरह बिना किसी शुल्क के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप के लिंक से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर हमारी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं और आप जिस तरह से हमारे ट्रेडर्स ट्रेड करते हैं वो सारी चीज़ें देख पाते हैं, ठीक है? चलिए, आज हम लोग ऑप्शन बायर्स की जो सबसे ज़्यादा डिमांड रहती है कि मुझे ऑप्शन बाइंग ही करनी है, तो कोई और तरीका सुझा दीजिए कि कैसे किया जाए और मैं लॉस से बच जाऊँ, ठीक है? तो मैं बहुत आसान तरीका आपको बताता हूँ, बहुत आसान, ठीक है? करना क्या है, बस स्टेप बाय स्टेप देखिए। ये जो मैं चार्ट यूज़ कर रहा हूँ, ये जो मैं डीमैट और चार्ट यूज़ कर रहा हूँ, ये है धन का डीमैट है। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है? इसके जो यूजेस हैं, ऑप्शन वेब वर्जन है, वही मैं आपको उसका भी उपयोग दिखाता हूँ। सारी चीज़ें अभी हम लोग सीख रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। आप लोग क्या करते हैं, प्राइस को अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड के लिए प्रिडिक्ट करते हैं। मैं इससे बिल्कुल उलट सोच रखता हूँ। आप ये प्रिडिक्शन मत कीजिए कि प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे, नहीं, ये बात कहने का तरीका ही गलत हो गया। हमको ये बताना है कि प्राइस किस स्तर तक ऊपर जा सकता है और किस स्तर तक नीचे जा सकता है। अच्छा, कहाँ तक जा सकता है, ज़रा सोचकर बताइए। मैं आपको बताऊं, जहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑप्शन सेलर बैठे हुए हैं उस स्तर के ऊपर नहीं जाएगा, और जिस स्तर पर सबसे ज़्यादा ऑप्शन सेलर नीचे की तरफ बैठे हुए हैं उस स्तर के नीचे नहीं जाएगा। क्या सबसे ज़्यादा कॉल राइटर जिस स्ट्राइक प्राइस पर हैं, अगर टेक्निकली कहा जाए तो सबसे ज़्यादा कॉल राइटर जिस स्ट्राइक प्राइस पर हैं उस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर प्राइस निकलने की संभावना सबसे कम है। दूसरी बात, सबसे ज़्यादा पुट राइटर जिस स्ट्राइक प्राइस पर हैं उसके निकलने की संभावना सबसे कम। तीसरी बात, लोग बहुत परेशान रहते हैं एक technical term delta neutral. Delta neutral क्या होता है सर, मैं अभी आपको समझा देता हूं, बस कुछ शब्दों में समझिए। पहले मैं कहना क्या चाहता हूं। मेरा कहना है कि इक्कीस तीन सौ अगर निफ्टी चल रहा है तो आपको खोजना है कि ऊपर किस कॉल ऑप्शन पर सबसे ज़्यादा कॉल ऑप्शन सेलर, और नीचे खोजना है कि किस पुट ऑप्शन पर सबसे ज़्यादा पुट ऑप्शन सेलर है, ठीक है। कैसे पता लगेगा? इसी चार्ट पर राइट क्लिक कीजिए, राइट क्लिक किया, यहाँ पर देखिए ऑप्शन हैं सब कुछ। इसीलिए धन का डीमेट यूज़ करते हैं हमारे ट्रेडर्स भी करते हैं, मैं भी आपको जितने भी सेशंस करता हूँ धन पे करता हूँ, सब कुछ आपको वन प्लेटफॉर्म, सब कुछ आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आ गए, ऑप्शन चेन पर क्लिक कीजिए, क्लिक किया, ये 28 दिसंबर का एक्सपायरी है। अब यहाँ पर देखिए ओ आई, ओ आई मतलब पर नंबर कॉन्ट्रैक्ट। अगर कोई कॉल ऑप्शन सेलर एक कॉल बेचेगा, एक कॉल ऑप्शन बेचेगा, तो किस स्ट्राइक प्राइस का बेच रहा है, कितने बेच कर बैठे हैं, सब कुछ लिख कर आ जाता है। जैसे इक्कीस तीन सौ के स्ट्राइक प्राइस पर इक्कीस तीन सौ के कॉल ऑप्शन को पैंतीस लाख पैंसठ हजार कॉल ऑप्शन सेलर बेच कर बैठे हैं, टोटल नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इतना बेचा गया।
इक्कीस तीन सौ के पुट ऑप्शन को इकसठ लाख पुट ऑप्शन सेलर बेच कर बैठे। अच्छा, यहाँ पर अब प्राइस क्या चल रहा है, इक्कीस तीन सौ उनचास, मतलब तीन सौ के ऊपर, ठीक है, तीन सौ के ऊपर चल रहा है। इसका मतलब है कि अब कल की जब ओपनिंग होगी तो मैं एक बात आपको अभी बोल दूं, इक्कीस तीन सौ के नीचे प्राइस लगभग लगभग सवा दस तक तो ट्रेड ही नहीं करेगा। बात क्लियर होगी। दूसरी बात बोल देता हूँ, ये जो प्रीमियम छिहत्तर रुपया छिहत्तर पॉइंट्स का दिख रहा है, ये प्रीमियम आप पाएंगे कल के सेशन में जब बाजार ओपन होगा तो ये खुलते ही प्राइस भले इक्कीस तीन सौ पचासी क्यों ना, चाहे कॉस्ट पर ही क्यों ना ओपन हो, ये छिहत्तर का प्रीमियम पचहत्तर से लेकर सत्तर के बीच में कहीं ट्रेड करना चाहिए अगर कॉस्ट पर ओपन होता है, मतलब मेल्ट होकर ओपन होगा। तो मैंने क्या कहा, हमको दूर, पास नहीं, दूर के स्ट्राइक प्राइस पे जाके ये ढूंढना है कि सबसे ज़्यादा कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन राइटर कहाँ बैठा है, ठीक है, ये ढूंढना है। तो जो हम देख रहे हैं यहाँ पर अगर कॉल ऑप्शन ऊपर जाना है, इक्कीस तीन सौ उनचास चला है तो ऊपर की तरफ जाइए कॉल ऑप्शन साइड, और देखिए सबसे ज़्यादा कॉल ऑप्शन राइटर कहाँ पर बैठा हुआ है। तो आपको दिखेगा मैक्सिमम ओपन इंटरेस्ट ओआई कहाँ पर दिखता है, बयासी लाख कॉन्ट्रैक्ट हमको इक्कीस पाँच सौ के दिखते हैं। इसका मतलब है कि अगर ये स्ट्राइक प्राइस अगर निफ्टी चलकर ऊपर की तरफ जाता भी है तो किसी भी हाल में इक्कीस पाँच सौ को क्रॉस नहीं करेगा। पहली बात हो गई, ठीक है। अब देखिए पुट साइड, पुट साइड देखिए, क्या कहीं भी इस स्ट्राइक प्राइस से ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट सेल है क्या कहीं भी किसी भी कंडीशन में? आप देखिए यहाँ तक भी नहीं है, बीस आठ सौ तक भी नहीं है, पाँच सौ पॉइंट नीचे जाने के बाद तक नहीं है। इतना पुट राइटर कहीं नहीं है जितना कॉल राइटर है। इसका मतलब है मैं कह सकता हूं कि कल के सेशन में, कल जब बाजार ओपन होगा, ये निफ्टी कभी भी इक्कीस पाँच सौ के ऊपर ट्रेड नहीं करेगा। बात क्लियर हो गई। मैंने क्या कहा, ये निफ्टी कभी भी इक्कीस पाँच सौ के ऊपर ट्रेड ही नहीं करेगा, मेरा कहना इतना है, ठीक है। तो क्या किया जाए, इक्कीस पाँच सौ के कॉल ऑप्शन को सेल कर दिया जाए, पहली बात। दूसरी बात, प्रीमियम कितना सेल करने जा रहे हैं, बासठ। तो जब कॉल ऑप्शन को सेल किया तो इसी के साथ एक पुट स्ट्राइक प्राइस भी सेल करना है, लेकिन जो इससे सबसे कम प्रीमियम और सबसे नियर बाई हो। क्या कह रहा हूं, पुट ऑप्शंस में वो प्रीमियम सबसे ज्यादा हो, ओपन इंटरेस्ट सबसे ज्यादा हो, ठीक है, सबसे ज्यादा पुट राइटर वहां पे बैठा होना चाहिए। और क्या कह रहा हूं, यहां पर बयासी लाख है तो यहां पर जहां पैंसठ मिल जाए, सत्तर मिल जाए, जो सबसे ज्यादा हो पुट ऑप्शन साइड वो ढूंढना है। तो हमको मिला क्या, इक्कीस दो सौ, प्रीमियम कितना है, पचास रुपया। तो बासठ का ये और पचास का ये, दोनों को सेल कर दीजिए। इक्कीस दो सौ का पुट, पुट सेल करना है और दूसरा मैंने क्या बोला, दूसरा मैंने बोला इक्कीस पाँच सौ का कॉल सेल करना है। बात क्लियर हो गई। इन दोनों स्ट्राइक प्राइस को सेल कीजिए। अब देखिए, कई लोग कहते हैं डेल्टा को न्यूट्रल कीजिए, मैं कहता हूं बिल्कुल मत कीजिए। कारण क्या है समझिए, लॉजिक क्या है। डेल्टा न्यूट्रल करते हैं, डेल्टा न्यूट्रल का मतलब क्या है, डेल्टा किस वैल्यू को दर्शाता है, और डेल्टा स्टैटिक नहीं है, डायनेमिक है, बदलता रहेगा किसी भी स्ट्राइक प्राइस का। डेल्टा का मतलब है, सीधी सी बात है, अगर इक्कीस तीन सौ का कॉल ऑप्शन अभी इक्कीस तीन सौ का सी अगर सौ रुपए पे ट्रेड कर रहा है और उसका डेल्टा पॉइंट टू फाइव है, इसका मतलब है कि जब भी बैंक निफ्टी का प्राइस एक पॉइंट ऊपर नीचे होगा, एक पॉइंट ऊपर नीचे होगा, तो ये स्ट्राइक प्राइस 25 पैसे मूव करेगा, 25 पैसे मूव करेगा। ये डेल्टा का मतलब है। तो डेल्टा न्यूट्रल क्यों करते हैं पता है? कॉल और ऑप्शन को बराबर ऐसा स्ट्राइक प्राइस सेल करने के लिए कहा जाता है, कॉल और पुट साइड दोनों साइड ऐसा स्ट्राइक प्राइस सेल करने के लिए कहा जाता है कि जहां पर पर point momentum both call and put में बराबर हो, कि नीचे भी इतना ही स्ट्राइक प्राइस सेल कीजिए कि जिसका डेल्टा पॉइंट टू फाइव हो, कि वो भी एक पॉइंट निफ्टी के मोमेंटम से 25 पैसे ही उतार चढ़ाव करे। इससे क्या होगा, अगर निफ्टी पचास पचास पॉइंट चल के ऊपर जाएगा तो इसका जो अपसाइड मोमेंटम होगा, जो इसके प्रीमियम गिरेंगे और जिसके बढ़ेंगे, लगभग लगभग बराबर होंगे, जो कि होता कभी नहीं है। अब सोचिए इक्कीस तीन सौ का डेल्टा अभी पॉइंट टू फाइव है, अब पचास पॉइंट का अपसाइड मोमेंटम हो जाए तो डेल्टा डेल्टा बढ़कर पॉइंट थ्री फाइव हो जाएगा, और जो आपने नीचे पुट सेल करके बैठा है उससे तो दूर चला गया, तो जिसका पच्चीस था वो पंद्रह रह गया। कोई फायदा हुआ डेल्टा न्यूट्रल करने का? नहीं। फायदा किस चीज़ का है? फायदा है ओपन इंटरेस्ट को सही से देखने का। अभी हम लोग, अभी ऑप्शन चेन को आपने देखा, देखिए बहुत गहरी बात बता रहा हूँ और बहुत आसानी से समझा रहा हूँ, ज़्यादा कुछ कह भी नहीं रहा हूँ, लेकिन कम शब्दों में बहुत कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने कहा ऊपर बयासी लाख, अब सोचिए कॉल ऑप्शन सेलर बयासी लाख इक्कीस पाँच सौ के कॉल राइटर बैठे हुए हैं, इक्कीस पाँच सौ पर बयासी लाख कॉल ऑप्शन सेलर बैठा हुआ है, किसी हाल में इस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर प्राइस को जाने देगा? नहीं जाने देगा। दूसरी बात, नीचे की तरफ इतना कहीं प्रीमियम है ही नहीं, इतने कहीं कॉल राइटर है ही नहीं, इसका मतलब है कि प्राइस का करंट मोमेंटम डाउन साइड है। प्राइस में क्या हो रही है? गिरावट। जब गिरावट हो रही है तो नीचे का स्ट्राइक प्राइस हम दूर का सेल करेंगे कम प्रीमियम, और ऊपर का स्ट्राइक प्राइस पास का सेल करेंगे और ज़्यादा प्रीमियम। तो यहाँ पर देखिए हम लोग बासठ रुपया सेल कर रहे हैं और यहाँ क्या सेल कर रहे हैं? पचास रुपये। अब जब प्राइस और नीचे गिरेगा तो बासठ का प्राइस तेजी से गिरेगा और ये कम बढ़ेगा, क्यों? पचास रुपये का प्रीमियम। तो डेल्टा अनइवन है, बराबर नहीं है, इक्वल नहीं कर रहे हैं, न्यूट्रल नहीं कर रहे हैं, डेल्टा को दूर रख रहे हैं। जब भी डेल्टा न्यूट्रल स्ट्रेटजी बनाई जाती है तो हम लोग किसी भी मोमेंटम को एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते हैं बाजार में। और जब इस तरह से आप प्रैक्टिकल अप्रोच की तरफ जाते हैं तो हम लोग इंक्लूडेड रहते हैं पहले से मोमेंटम को भी, मोमेंटम हमारे साथ है। अब मैंने सिर्फ स्ट्राइक प्राइस देखकर आपको बता दिया मोमेंटम डाउन साइड है। प्राइस को देख लीजिए, डाउन साइड है कि नहीं। जब प्राइस बंद हुआ तो गिर रहा था और उसके पहले पूरे सेशन में देखिए लगातार गिरते हुए जा रहा था कि नहीं। पूरे दिन की जितनी भी कैंडल्स बनी है उसमें से चार कैंडल नेगेटिव, उसके पहले का मोमेंटम नेगेटिव। बात क्लियर, इक्कीस पाँच सौ को अभी ब्रेक करना मुश्किल लगता है, पहली बात। तो क्या करना है, ऊपर हमको बासठ का प्रीमियम सेल करना है और नीचे पचास का। बात क्लियर हो गई। अब ये प्रीमियम कैसे सेल किया जाए, तो चलते हैं हम लोग इसके ऑप्शन ट्रेडर एप्लीकेशन पे। कैसे चलना है समझिए। ये किसी सज्जन का डीमैट है, देख लेते हैं किनका, किन्हीं मैम का है, देखिए। अच्छा देखिए, हमारे कितना कम कैपिटल है इनका सोचिए, इकहत्तर सत्तर हज़ार रुपया लगाया हुआ, बीस परसेंट। इसी तरह एक सेशन में चार चार, आप लोग, मैं जो बोलता हूँ ना, एक से दो परसेंट आपको मिलेगा जो मैं कम्युनिटी में आके आपको ट्रेड कराऊंगा। जब आप ज्वाइन करते हैं, एनरोल करते हैं, जो ट्रेड कराता हूँ, एक से दो परसेंट बोलता हूँ। पिछले सेशन में देखिए इन्होंने चार साढ़े चार परसेंट कमाया, ठीक है। कभी loss नहीं करते हमारे ट्रेड, क्योंकि हैजिंग कर रहे हैं, ऑप्शन सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है, और बहुत समझदारी से कर रहे हैं। आप समझिए, यहाँ पर आप क्लिक करते हैं अपनी प्रोफाइल पर तो ट्रेड ऑन ऑप्शन ट्रेडर का विकल्प मिल जाता है। इस डीमेट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और टेलीग्राम और व्हाट्सअप का ग्रुप का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर ये निफ्टी पर आ गए। मैंने क्या कहा, अभी हम लोग क्या करना चाह रहे थे, इक्कीस पाँच सौ का कॉल सेल करना चाह रहे थे, जो, जो कि बासठ रुपये पर है, तो सेल पर क्लिक कर दिया। ये ऑप्शन ट्रेडर पहले से सब कुछ बता देगा क्या करना है। इक्कीस दो सौ का पुट सेल करना चाह रहे थे जो पचास रुपये पर, दोनों को सेल को फाइनल मार्जिन क्या बता रहा है, एक लाख पैंतीस हज़ार, ठीक है, फाइनल मार्जिन। इसको कम करना है। अब देखिए हम लोग कितना कमाएंगे अगर बाजार इस रेंज में रहा तो कितना कमाएंगे, छप्पन सौ रुपया। बस इस रेंज में रह जाए छप्पन सौ कमाएंगे। सोचिए इक्कीस पाँच सौ और इक्कीस दो सौ के बीच में एक्सपायर हो जाए, तीन सौ पॉइंट के अंदर एक्सपायरी, तो हम लोग छप्पन सौ रुपया कमाएंगे, लेकिन हम लोग इतना नहीं कमाएंगे। कारण एक लाख पैंतीस हज़ार देकर छप्पन सौ रुपया कमाना, परसेंटेज ऑफ रिटर्न देखिए, ठीक है, एक लाख चालीस हज़ार रुपया दे रहे हैं, छः हज़ार कमा रहे हैं, लगभग लगभग पाँच हज़ार या पचपन सौ कमा रहे हैं, तो परसेंटेज ऑफ रिटर्न। अब, अब मैं क्या करूंगा, आपको एक कॉल बाई कर लेना है कोई भी जिसका प्रीमियम कितना, पाँच रुपये या छः रुपये या आठ रुपये, ये इक्कीस आठ सौ पचास मिल रहा है, आठ रुपये बाई कर लीजिए। नीचे एक पुट बाई करना है जिसका प्रीमियम छः रुपये या आठ रुपये, ठीक है, क्या कह रहा हूँ, नीचे की साइड एक पुट बाई करना है जिसका प्रीमियम आठ रुपये मिलेगा, बाई कर लीजिए। अब देखिए ज़रा फाइनल मार्जिन कितना आ गया, एक लाख पैंतीस हज़ार से अड़सठ हज़ार। हमारे बाई साइड के जो लेग है उससे क्या हुआ, मार्जिन बेनिफिट हुआ और हमारा प्रॉफिट, ये आठ आठ रुपये जीरो होगा तो ये भी जीरो होगा, ये सेलर के लिए ये प्रॉफिटेबल है और ये, ये भी जीरो होंगे साथ में। ये क्या है, मार्जिन को कम करने के लिए। जो लोग कहते हैं ऑप्शन सेलिंग नहीं की जा सकती, यहाँ देखिए मैंने एक कॉल और एक पुट निफ्टी के, जहां पर एक लाख रुपया लगता है एक लॉट को सेल करने में, दो लॉट को सेल करने में दो लाख लगना चाहिए, पहले एक लाख पैंतीस लग रहा था, जो कि इस धन के डीमेट में सबसे कम मार्जिन लगता है, जो आपको लिंक से ओपन करेंगे ना वहां पे आपको मिलता है। ये फाइनल मार्जिन कितना, अड़सठ हज़ार। अड़सठ हज़ार में आपने दो कॉल, एक कॉल और एक पुट दोनों सेल कर दिया और यहाँ पे आप अड़तालीस सौ रुपया कमाएंगे। बस प्राइस को क्या होना चाहिए, इक्कीस पाँच सौ और इक्कीस दो सौ, हम लोग इतना कमाएंगे भी नहीं। सोचिए ये ट्रेड लिया है intraday के लिए, बस आज के दिन बाजार इस 300 पॉइंट के जोन में रहना चाहिए, जो कि रहेगा। क्यों, ऊपर सबसे ज्यादा कॉल राइटर वहां पे है और नीचे पुट राइटर सबसे ज्यादा इसी स्ट्राइक प्राइस पे है, तो ये प्राइस को दबा के रखेंगे इस जोन के अंदर, जाने ही नहीं देंगे दूर। मैं आपको दिखाऊं, अब पिछले सेशन में प्राइस ने एक बार कोशिश किया, देखिए प्राइस ने कोशिश किया इक्कीस दो सौ की तरफ आने का, और देखिए इक्कीस तीन सौ से घूमा और दोबारा तीन सौ पचास पहुंच गया। क्यों, यहाँ पर पुट राइटर्स इतने ज़्यादा थे, वो प्राइस को नीचे नहीं आने देंगे, वो इतने ज़्यादा सेलर्स हैं, इतना ज़्यादा पैसा, सोचिए एक पुट सेल करने में एक लाख रुपया लगता है, जब आप कनेक्ट करते हैं, अभी मैंने आपको बताया कैसे मार्जिन को कम किया जा सकता है, ठीक है। पैंतीस हज़ार में एक लॉट, चौंतीस हज़ार में एक लॉट हो रहा है, दो लॉट अड़सठ हज़ार में आप सेल कर, एक लॉट अड़सठ चौंतीस हज़ार के आसपास पड़ रहा है। जो आप एक लाख रुपया देते हैं वो तीस पैंतीस हज़ार में आपका हेज हो रहा है। इससे कम भी कर सकता हूँ, ठीक है, मैं मार्जिन को और कम कर सकता हूँ, लेकिन इतना पर्याप्त है। चलिए क्या करना है, तो मैंने आपको क्या बताया, डेल्टा न्यूट्रल कैसे रखते हैं, नहीं रखना है। ये देखना है कि highest open interest call side कहाँ है और highest open interest put side कहाँ है। दोनों स्ट्राइक प्राइस को सेल करना है और ऊपर आठ नौ रुपए के प्रीमियम और नीचे आठ नौ रुपए के प्रीमियम बाई कर लेने हैं कॉल और पुट के। intraday में आपको प्राइस में बैठे रहना है, जब तक आपकी रेंज के अंदर प्राइस है आप प्रॉफिटेबल होंगे, तय है, और शाम को अपने प्रॉफिट्स बुक करके चले जाइए। देखते हैं कैसे लॉस होता है, ठीक है। चलिए आज के लिए पर्याप्त है, शुभ रात्रि, धन्यवाद।